एक amazing excel trick जिसके थुरू आप कमा सकते हैं 2,171 रुपे मतलब 2,171 रुपीज हर दो घंटे के प्रोजेक्ट के as a second salary मतलब करीबन करीबन 43,000 रुपीज हर महीना as a second salary or as a side income अब ये काम क्या है कैसे होगा with an exercise file और आपको ये काम कैसे मिलेगा बिना किसी competition के इस वीडियो में detail में हम लोग समझने वाले हैं हाई मैं हूँ लौकेश लालवानी और फिछले 12 सालों से मैं freelancing कर रहा हूँ और साथ ही मैं एक लाख लोगों से जादा को मैं train कर चुका हूँ Excel के उपर और हाँ मैं एक Excel book का author भी हूँ चलिए अब detail में समझते हैं कि ये काम practically कैसे होगा तो आप इस काम के कमा सकते हैं 2,181 रुपे हर 2 गंटे के project के अब इसमें best part यह है कि हजारों की तादात में projects available हैं तो अगर आप इपर job करते हैं, jobless है, student है या किसी government exam की तयारी कर रहे हैं तो दिन में 1-2 घंटा निकाल कर ये काम कर सकते हैं और महीने के कमा पाएंगे 43,000 रुपीज as a second salary So watch this video till the end चलिए अब समझते हैं कि इस video के अंदर हम लोग क्या क्या कवर करने वाले हैं सबसे पहले मैं आपको दिखाऊँगा payment proof उसके बाद मैं आपको बताऊँगा ये काम practically कैसे होगा आपको Excel की knowledge नहीं भी है फिर भी आप ये काम कर पाएंगे क्योंकि इसके लिए मैंने एक exercise file create करी है जिसका link नीचे description bio में given है आप वहाँ से जाकर download कर सकते हैं और इस video के बाद उसमें practice कर सकते हैं और फिर finally मैं आपको बताऊँगा कि ये काम बिना किसी competition के आपको कैसे मिलेगा चलिए आप payment proof देखने के लिए चलते हैं ट्रिक मैं इस वीडियों बताने वाला हूँ अगर आप देखोगे 32 reviews इनके पास already है almost 5 की rating है इनके पास which is a very good rating अगर आप इनका basic package देखते हैं तो ये charge करते हैं basic data analysis का 2171 रुपे 2171 रुपे standard के अगर हम बात करें तो data analysis भी करते हैं visualization भी करते हैं अंदर graph बनाते हैं और उसका ये charge करते हैं 4300 रुपीज से जादा और premium के अंदर ये complex data analysis करते हैं और 8600 रुपीज से जादा ये charge करते हैं मैं अगर इस complex data analysis को भी हटा दू अगर आप देखेंगे जो trick हम लोग बताने वाले हैं आप इसमें easily basic data analysis कर पाएंगे तो चलिए अब हम open करते हैं अपनी excel file तो ये है हमारी excel file इसी file का link नीचे description में दिया हुआ है आप जाके download कर सकते हैं बट पहले recommended है ये पूरा video आप देख लीजिए उसके बाद आप practice करें अब इस file के अंदर हमारे पास क्या है गर आप देखे तो यह total 5000 orders का data हमारे पास है orders में क्या क्या होता है sales का data basically order id, order date, ship date, shirt mod, customer name, ì purpose point काउछ से इसे सेग्मेंट से ब़िलोग करता है कौँसी country, कौन से city, कौँसी state postal code क्या है region क्या है product ID क्या है, sub category क्या है, category क्या है, product का name क्या है, sales क्या है, quantity क्या है, discount क्या है, profit क्या है, तो यह सारे data हमारे पस detail में available है और वो भी 2-4 नहीं बट 5000 रोज का data available है, अब जब client आपके पास आता है, तो बोलता है, देखो, मुझे data का analysis करवाना है, क्या आप ये data का analysis कर दोगे, you can say, yes, I can do that analysis on the behalf of you, अब वो कैसे करोगे जो ट्रिक में आपको बताने वाला हूँ अब उसकी requirement कुछ इस तरह किये जो मैंने यहाँ पर question लिखे हुए क्या क्या requirement है उसकी यहाँ पर वो कहता है मुझे total sales बताओ state wise and customer name wise ताकि मुझे यह पता चल सके कि हर एक state में हरे customer ने कितना total buy किया है मेरे से top 5 product sales from the state of Florida top 5 product ऐसे बताओ जो की जिनकी sales सबसे ज्यादा होई है Florida के अंदर ताकि मैं उनको stock up करके रख सकूं right और उनका जो सामान में भरके रख सकूं ताकि उसकी sale और बढ़ सके या उसके उपर मैं कोई offer चला सकूं this is what analysis right data analysis क्या होता यही तो होता है उसके बाद है total sales by year and quarter of ship date yearly and quarterly sales मुझे बताओ ship date के accordingly कि कितना कितना total sale हुई है तो यह तीन question अभी इसी video में हम लोग solve करेंगे उस trick के base पे जिसमें आपको prior knowledge की ज़रूत नहीं पड़ेगी चलिए अब हम बात करते हैं और यह करने का start करते हैं बढ़ उससे पहले एक चोटी से request है मैं try करता हूँ कि knowledgeable video आप तक पहुचाना जितनी जादा knowledge हो सके कम टाइम में ताकि आप यह समझ सके और अपने करियर में ग्रोथ ले सके बीट फ्रीलांसिंग या जॉब के अंदर इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए इससे मुझे बहुत जादा motivation विल राइट चलिए सबसे पहले हमें क्या करना है डेटा को selection देना है डेटा को selection करने के दो-तिन तरीके हैं या तो आप पहले cell पर आएं उसके बाद control shift down arrow press करें control shift right arrow press करें तो आपका data select हो जाता है दूसरा तरीका क्या होता है आप control A प्रेस करेंगे तो भी data बुरा select हो गया control A मतलब select all उसके बाद मैं प्रेस करता हूं shortcut control backspace यह क्या होता है मिरको ले जाता है अपने पहले cell के selection पर ताकि मुझे clearly दिखें कि मैंने यहां से selection अपना start किया clear हो गया तो यह हो गया data का selection अब हम क्या करेंगे देखो home tab के अंदर rightmost corner में एक option आ रहा है analyze data समझना ध्यान से पहली चीज़ वरी वरी important यह जो feature है latest version of excel के अंदर available है आप office 365 use करेंगे तो उसके अंदर यह available है दूसरी चीज़ अगर आपने कभी power bi use किया है या power bi हमसे समझा है तो आपने देखा होगा कि उसके अंदर Q&A वाला एक option आ होता है जो की AI based feature होता artificial intelligence based वही यह feature इन्होंने अब excel के अंदर डाल दी बहुत amazing है हमें करना क्या है इसके उपर click करने जैसे हम click करेंगे तो क्या होगा यह जो selected data है उसको analyze करना back end में start कर देगा और इसको कुछ seconds या कुछ minutes लग सकते हैं depending on the size of the data मैं इसको वीडियो को थोड़ा fast forward करता हूं ताकि यह analysis अपना complete कर लें तो यहां पर analysis का complete हो गया है अब बात आती है कि हमें एक question इससे पूछन है यहां पर आप देखो कि तो अब यह samples बता रहा है कुछ suggested question बता रहा है but clients are related हमें already question मुल चुके हैं तो हम उनी question को directly यहां पूछ लेते हैं पहला question क्या हो गया की total sales by state and customer name उसको हम simply है question के अंदर put कर देंगे और यहां पर हम कर देंगे go तो जैसी हम go पे click करते है अरो पे click करते हैं तो इसने data का analysis हमारे लिए complete कर दिया है done हो गया है देखा मेरा को बताना कोई prior knowledge की जरूरत नहीं पड़ेगी this is what I was talking about और उसके बाद देखो क्या करना है अभी तक यह Excel के दो sheet के अंदर नहीं है अब हमें क्या करना पड़ेगा इसको Excel की sheet में डालना पड़ेगा ताकि हम यह अपने client को दे सके तो जैसे हम click करते insert pivot table और आप देखो कि यहां पर suggestion one के नाम से एक sheet बन गई है और एक पूरी pivot table यहां पर create हो गई है जहां पर state wise customer name आ गया और उनकी total sale आ गई है पूरे data की that is what that amazing part about this feature we have देख रहे हो कितना जबर्दास feature analysis कर दिया इसने just by asking the question that is the power of AI हमें क्या करना है इस power को ही use करना leverage लेना है ताकि हम कमा पाएं second salary earn कर पाएं और इसी चीज के आपको client पैसे देता है मैंनों को बताया था 2180 रुपया आप दो घिंटे में का पाओ पाओ लेकिन आप टेक्निकली देखोगे तो उससे भी बहुत कम टाइम लगने वाला है conservatively मैंने यह दिया था आपको बड़ेवेस युव गॉट पहला question आपने solve कर लिया बहुत ईजली अब second question के ऊपर आते हैं second question हमारा क्या है कि top 5 product sales from the state of florida अब मैं क्या करता हूं यहां पे question put कर देता हूं उसके बाद मैं go pick click click करता हूं and done उसने analysis कर दिया within a second और यहां पर मैं अगें क्या करूंगा insert pivot table ताकि एक sheet यहां पर आजा suggestion 2 के नाम से और देखो top 5 product ids इसने दे दी top इसकी जो total sale है वो दे दी state of florida से यह belong करता है that's it that is the power all right अब third question देखते है third question है कि total sales by year and quarter of ship date orders के अंदर अगर आप देखोगे तो हमारा पास एक ship date का column है इसके base पे yearly quarterly total sales रही है तो हम क्या करते हैं simply यहां पर आते हैं और अपना question दुबारा से put कर देते हैं जो नया question है go पे click करते है and now you will see something different क्या है कि वो table नहीं दिखा रहा अब यहां पर मुझे चार्ट दिखा रहा है reason being में आपको बता देखो चार्ट की इसकी capability है यह क्या करता है अगर data थोड़ा छोटा होता है तो यह चार्ट की form में भी दिखाता है साथ में insert pivot table तो option है ही हमारे पास तो देखो suggestion 3 आ गया और यहां पर yearly quarterly total sales हमारे पास आ चुकी है साथ ही में उसका एक चार्ट बड़ा प्यारा सा चार्ट बनके हमारे पास आ चुका है और इसी चीज के अगर आप ध्यान दिया था आपने तो इसी चीज के यह जो gig है स्टेंडर पैकेज के अंदर 4,342 रुपे है मतलब almost double amount charge कर रहे थे वो चीज आपने यहां पर कुछ ही seconds के अंदर कर ली without any prior knowledge that is an amazing trick I was talking about और यह एक gig एक platform पे है समझो इसके अंदर demand कितनी जबर्दस्त है न बड़ अभी भी आपको मुझे यह बताना है कि कैसे आपको यह काम बिना किसी competition के मिलेगा बड़ उससे पहले पहली चीज यह जो file है excel की इसको आप download कर सकते हो जिसका link मेरे description में दिया हुआ ह जाके download करो practice करो और साथ ही में उससे पहले एक काम और करो अगर आप first time मेरे चानल पर आया है तो यह वीडियो जो आप देख रहे हैं ऐसे सैकड़ो वीडियो मेरे चानल पर हैं ताकि आपको help मिल सके second salary earn करने में job related videos भी बहुत सारे है podcast भी बहुत सारी है and please do subscribe to this channel नीचे subscribe क लीजिए क्योंकि आप जैसे छे लाख लोगों से जादा ने मेरे चैनल को subscribe किया उन्होंने trust रखाया है और इस trust पे मैं try कर रहा हूं खरा उतर ने So please subscribe to this channel and thank you so very much they'll say for that अब हम discuss करते हैं कि ये काम आपको बिना किसी competition है कैसे मिलेगा देखें आपके पास कई सारे platform है freelancing platform जैसे fiverr.com, upwork.com, peopleparar.com and freelancer.com ये platform crowded है लेकिन इनसे काम मिलता है अगर कुछ podcast मेरे चैनल पर जाके देखोगे जिन लोगों ने वो podcast मेरे साथ करी थी वो बहुत अच्छे लेवल पर freelancing कर रहे हैं बट उन्होंने इन्ही platform से start किया था और बहुत पहले की बात नहीं है, साल-दो साल पहले start किया था और बहुत अच्छा कमा रहे है, कोई 6-7 लाग रुप महीना भी कमा रहे है, तो आप वहां तक बहुत सकते हो, trust yourself, trust the process, तो वहां आप जरूर करो, दूसरा अगर आपको बिना किसी competition काम चाहिए, तो उसका एक तरीका ये है, कि एक platform है, जिसका नाम है teacheron.com, teacheron.com के ओपर एक assignment section है, वहां पे कुछ coins खर्च करके आपको बहुत अची leads मिल जाती है, आप वहां से freelancing अपनी start कर सकते हो, दूसरा है LinkedIn platform, LinkedIn platform अगर आपको पता, ए Yes, you can analyze their data into Excel, उनसे बातचीत करके अपने कुछ samples उनको दिखा सकते हो, और इस तरह से आपको काम मिलना start हो जाएगा, LinkedIn के ओपर आपको कोई पैसा खर्च करने की जूरत ने, कोई coins spend करने की जूरत ने, अब एक चीज में आपको और दिखा दूं कि आप कितना actual में time invest करते हो, तो कितना earn कर पाओगे, तो एक earning table में आपको दिखा रहा हूँ, अगर आप 2 घंटा देते हो, तो आप earn कर पाओगे 2171 रुपे, 2171 रुपीज, मैं ये मानता हूँ कि अगर आप पूरा week, total 10 घंटे भी निकाल पाते हो, daily basis पे 1-2 घंटे, total 10 घंटे भी निकाल पाते हो, तो weekly earning आपकी करीबन-करीबन 11,000 रुपे की हो जाती है, और यही monthly income पहुंच जाती है, 43,000 रुपीज से भी उपर, थोड़ी से महनत है, थोड़ा सा time लगेगा, लेकिन 100% आप इतनी second salary earn कर पाओगे, अगर आप ये path को follow करोगे, बढ़ाई नो कि अभी भी आपके mind में बहुत सारे questions होंगे, कि भई, client को approach कैसे करते हैं, profile कैसे create करते हैं, client से communicate कैसे करते हैं, client से negotiate कैसे करते हैं, काम को कैसे deliver करते हैं, payment को कैसे लेते हैं, बहुत सारे questions होंगे, I know, इनी सब questions का answer करने के लिए, और साथ में कुछ और practical projects आप के सामने करने के लिए, आपको सिखाने के लिए, मैं एक free master class आख रहा हूँ, ये master class online है, बिलकुल free है, जिसका link नीचे description, bio और first comment में given है, आप जाकर इस free master class को join कर सकते हैं, सामने QR code भी given है, आप इस QR code को scan करके भी, इस free master class को join कर सकते हैं, और समझ सकते हैं, complete road map कि कैसे आप second salary earn कर सकते हैं using Excel, और best part, इस free master class को join करने पर मैं आपको bonus देता हूँ, अपनी best selling e-book, जो आपको help करती है, Excel freelancing के अंदर, वर्त रुपीस 1500, बड़ आपको मिलेगी बिलकुल free, जब आप ये free master class को join करेंगे, so do not wait, click on the link below, या scan करो इस QR code को, and sign up for this free master class, और मैं आपका इस free master class में wait कर रहा हूँ,